हाय एवरीवन, जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी शानदार चल रही होगी। मेरे साथ में बने रहिएगा आप लोग अंत तक। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके सीधे एग्जाम में पूछे जाएंगे 16 फरवरी को। तो चलिए आज के हम पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न बोला गया है कि निम्नलिखित में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक कवि हैं। ममता जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। गोदान प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। झांसी की रानी के लेखक उपेंद्रनाथ अश्क हैं। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? तो आप लोग फटाफट कमेंट करके बता दीजिएगा। तो आप सभी जानते हो, आपको धीरे धीरे दिख रहा होगा ऑप्शन नंबर गा दिख रहा है, नहीं दिख रहा दोस्तों? क्या दिख रहा है कि गोदान प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, ममता जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य नहीं थी, क्या थी आपकी? एक कहानी थी। ठीक है, याद रखेंगे। चलो कोई बात वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत या परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा। मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप सभी मुझे इतना प्यार और सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, उसका तहे दिल से शुक्रिया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका गोदान प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। ऑप्शन नंबर गा बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। क्या है? गोदान जो है प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। इसके बाद दूसरा प्रश्न देख रहे हैं ना, प्रश्न आपके लाजवाब है ना, बोर्ड के एग्जाम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बोलोगे जी सर गुरुजी ऐसे पेपर में छपते हैं। ठीक है, आपको अगर पीडीएफ चाहिए ना तो इस नंबर पे आप जो है जुड़ जाना और आपको पीडीएफ मिल जाएगी, कोई कोनो दिक्कत वाली बात ना है। चलो, आकाशदीप के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद, दिनकर। तो बताओ आकाशदीप के लेखक हैं कौन है? आकाशदीप के लेखक। प्रश्न टू का आप लोग सही आंसर बताइएगा। चार विकल्प आपके सामने हैं। ठीक है, तो क्या आंसर कर रहे हैं आप सभी? जयशंकर प्रसाद। बिल्कुल आपका बहुत ही बढ़िया आंसर आया है कि जयशंकर प्रसाद जी आकाशदीप के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद तीसरा प्रश्न, क्या बात है गुरुजी, इतना बढ़िया प्रश्न। रेणुका और हुंकार किस विद्या की रचना है? काव्य, कहानी, आलोचना, आत्मकथा। तो बताइएगा इन चार विकल्पों में कौन सा सही है कि रेणुका और हुंकार किस विद्या की रचना है? काव्य है, कहानी है, आलोचना है या आपकी आत्मकथा है? तो क्या है? तो आप सभी क्या आंसर कर रहे हो? काव्य। बिल्कुल राइट आंसर किया है, तालियां आप सभी के लिए। रेणुका और हुंकार किस विद्या की रचना है? तो वो है आपकी काव्य। किसकी रचना है आपकी? काव्य। चलो नेक्स्ट, चौथा प्रश्न, मेरी तिब्बत यात्रा कृति है, यानी कि मेरी जो तिब्बत यात्रा है, ठीक है ना, वो किसकी रचना है? राहुल सांकृत्यायन, राहुल सांकृत्यायन, जयशंकर प्रसाद, जैनेन्द्र अज्ञेय। किसकी है आपकी मेरी तिब्बत यात्रा? किसकी कृति है? तो आप सभी क्या बता रहे हो? राहुल सांकृत्यायन। बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। सभी बच्चे लिख रहे हैं का का का, बिल्कुल राइट आंसर, थैंक यू. ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? राहुल सांकृत्यायन। चलो इसके बाद पांचवा बोला गया क्या लिखूं किस विद्या की रचना है? निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानी। क्या लिखूं किस विद्या की रचना है? तो बताओ आप लोग पांचवें का सही आंसर। क्या किस विद्या की रचना है आपकी क्या लिखूं? तो वो है आपकी क्या? निबंध। ठीक है, बहुत से बच्चे आंसर दे रहे हैं नाटक। दोस्तों आप लोग सही कर लीजिएगा, क्या है? निबंध है, क्या लिखूं। ठीक है, क्लियर हो गया पांच। चलो छठे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्या है छठा क्वेश्चन? सेम सेम क्या निकला? ये निकला साकेत किस युग की रचना है? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रगतिवादी युग, छायावादी युग। तो बताओ फटाफट आप लोग कि साकेत किस युग की रचना है? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रगतिवादी युग, छायावादी युग। ठीक है, तो साकेत किस युग की रचना है? तो छठे का क्या आंसर कर रहे हैं आप सभी? द्विवेदी युग। किसकी है आपकी? द्विवेदी युग की रचना है आपकी साकेत। चलो परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक हैं अज्ञेय, दिनकर, नगेंद्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक कौन है? सातवें का क्या आंसर कर रहे हो आप सभी? बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग, खा दिनकर। ठीक है, इनका पूरा नाम अगर आप ही लिखोगे तो रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, यही है आपके परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक। चलो आठवां प्रश्न, गुरुजी प्रश्न तो बड़ा बड़ा अच्छे हैं, तो इसी बात पे आप चैनल को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने मैं लाता हूं। ऐसे ही आपके बोर्ड एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाएंगे। पिछले साल भी मैंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, सभी बच्चों ने अच्छे मार्क से पास हुए थे। इसके बाद आंगन के पार द्वार रचना है जयशंकर प्रसाद की, अज्ञेय की, रामधारी सिंह दिनकर की, नरेंद्र शर्मा की। तो आंगन के पार द्वार रचना है, आठवें का क्या आंसर हो जाएगा? तो किसकी है? तो वो है आपकी अज्ञेय की। किसकी है? आगे आंगन के पार द्वार आपकी अज्ञेय की रचना है। चलो नमा रीतिकाल की समय अवधि में माना जाता है सन 1600 से 1616 ई तक, सन 1800 से 1818 ई तक, सन 1640 से 1840 ई तक, सन 1616 से 1632 ई तक। तो रीतिकाल की समय अवधि में माना जाता है। तो सभी बच्चे आंसर कर रहे हैं गा। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। तो आंसर हो जाएगा 1644 से 1843 ई तक आपका माना जाता है रीतिकाल। चलो दसवां बोला गया है कि ललित ललाम रचना है मतिराम की, पद्माकर की, देव की, भूषण की। तो बताओ जो ललित ललाम है वो किसकी रचना है? तो आप सभी आंसर बताना है कौन सा, या ऑप्शन नंबर का मतिराम, ऑप्शन नंबर खा पद्माकर, ऑप्शन नंबर का देव की, ऑप्शन नंबर खा भूषण की। तो ललित ललाम रचना किसकी है? तो आप सभी बता रहे हो किसकी है, मतिराम की। किसकी? मतिराम की। बिल्कुल सही आंसर है आपका, किसकी है? मतिराम की है। चलो इसके बाद ग्यारहवा, हास्य रस का स्थायी भाव है हास्य, शोक, भय, रौद्र। तो आप सभी जानते हो जो हास्य रस का जो स्थायी भाव होता है वो हास्य होता है। क्या होता है? हास्य, ऑप्शन नंबर का इसका सही आंसर है। ठीक है, चलो बारहवां प्रश्न देख लेते हैं अब हम। बारहवां प्रश्न क्या निकल के आया? वाह वाह क्या बात है। चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, रूपक, श्लेष या उत्प्रेक्षा। ठीक है, कौन सा अलंकार है? ठीक है, तो इसमें तो सभी आंसर सही बता देते हैं। ठीक है, रूपक, क्या बताया है? रूपक। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है आपका। रोला में कितने चरण होते हैं? दो, चार, छः, आठ। तो आप सभी जानते हो रोला में चार चरण होते हैं। कितने होते हैं? चार। ठीक है, चलो अपमान शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है? अप या खा मान, गा आ या घा, इनमें से कोई नहीं। तो अपमान शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो वो लगा है आपका अप। सबसे आगे वाला जो होता है ना वही होता है। अगर अनादर पूछ ले, अनादर में, ठीक है, तो क्या लगा है? अन। ठीक है, समझ में आ गया। ऐसे करके पता लगाते हैं उपसर्ग। खीर का तत्सम रूप है क्षीर, क्षीर, छीण या खीन। तो बताओ क्या आंसर कर रहे हैं आप सभी बच्चे पंद्रहवें का? तो बहुत से बच्चे कर रहे हैं ऑप्शन नंबर का। देखो ऑप्शन नंबर का नहीं है आपका, है ऑप्शन नंबर खा। क्या? क्षीर। ठीक है, खीर का तत्सम सही रूप क्या है? क्षीर। इसके बाद सोलहवां, अग्नि का पर्यायवाची अनल, पावक, आग, उक्त सभी। देखो अग्नि का आपका अनल भी होता है और अग्नि का क्या होता है आपका आग भी होता है और अग्नि का क्या होता है आपका पावक भी होता है। तो उक्त क्या हो जाएंगे? सभी। ऑप्शन नंबर घा क्लियर आंसर है। इसके बाद सत्रहवां, सुख दुख में समास है दुगु, अव्ययभाव, कर्मधारय, द्वंद्व। तो सुख दुख में समास बताओ कौन सा है समास है? दुंग, अव्ययभाव, कर्मधारय या द्वंद्व। तो इसमें चार विकल्पों में आपका कौन सा सही है? तो आप सभी बता रहे हो द्वंद्व समास। कौन सा है? द्वंद्व समास। सुख दुख में जब भी ऐसा ढाई डैश आ जाए बीच में तो ये आपका द्वंद्व समास ही होगा। ठीक है, क्लियर हो गया सत्तरवें का। क्या है आपका? क्या है आपका? द्वंद्व समास। चलो अठारहवां प्रश्न, बोला गया तद पुल्लिंग शब्द का चतुर्थी विभक्ति एक वचन में रूप होगा, यानी तद जो है पुल्लिंग शब्द चतुर्थी विभक्ति एवं एक वचन में कैसा रूप होगा, तम होगा, तेन होगा या तस्मे या तस्य। तो क्या होगा, तो याद रखना वो होगा आपका तस्मे। क्या होगा, तस्मे। ऑप्शन नंबर गा बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद राम पढ़ता है, इस वाक्य में राम पद है, यानी राम पढ़ता है इस वाक्य में राम पद है, उद्देश्य, विधेय, सर्वनाम, विशेषण, क्या है बताओ। उन्नीस का सही आंसर तो क्या हो जाएगा आपका, सभी बच्चे बता रहे हैं विधेय। क्या बता रहे हो आप सभी, क्या बता रहे हो, विधेय। ठीक है, क्या बता रहे हो, क्या बता रहे हो आप, उन्नीस का आंसर क्या कर रहे हो, गलत कर रहे हो आप सभी। इसका क्या हो जाएगा आपका उद्देश्य, ठीक है, सही कर लेना। इसके बाद वह जा रहा है, ये किस प्रकार का वाक्य है, वह जा रहा है मतलब वो तो जा ही रहा है, उसे कोई किसी से कोई मतलब ही नहीं है, तो कौन सा हो गया, वो हो गया आपका साधारण वाक्य। वह जा रहा है तो साधारण वाक्य हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आपने बीस में से बीसों सही कर लिए होंगे, जिसका भी गलत हुआ होगा वो एक बार वीडियो को फिर देख लीजिएगा। और ये आपकी व्याख्या तैयार कर लेना, कौन सा, आज का विज्ञान नियंत्रित थी, पाठ का नाम था भारतीय संस्कृत, लेखक हैं आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, ये वाला आज तैयार कर लेना अपना। ठीक है, डेली डेली अगर टारगेट बनाओगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में नब्बे प्लस अंक आने वाले हैं। ठीक है, चलो इसके बाद निर्गुण कौन देश सूर्य सबे मति नासी, ये पदांश है आपका सूर्यदास द्वारा रचित सूर्य सागर से। ठीक है, इसको तैयार कर लेना। मैं डेली आपको प्रश्न बता रहा हूँ, आप तैयार कर लेना, आपके एग्जाम में यही सब देखने को मिलेंगे। इसके बाद आपका प्रश्न तीन, जीवन परिचय आप तैयार कर लेना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और तुलसीदास का। ठीक है, इन तीनों के जीवन परिचय आप तैयार कर लेना। उसके बाद मैं दो और बता दूंगा, बस पांच जीवन परिचय आप तैयार कर लेना, आपके अंक जो है पूरे हो जाएंगे। इससे बार आपको जीवन परिचय देखने को नहीं मिलेगा बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना। वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.